नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो पर आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप अपनी पुरानी वीडियो का थंबनेल कैसे चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए आप क्रोम ब्राउज़र का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है वाई टी स्टूडियो। आपको डाउनलोड कर लेना है, हमने पहले ही डाउनलोड कर लिया है। इसके बाद आपको वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको थोड़ा नीचे चले आना है और आपको यहाँ पर व्यू मोर पर क्लिक करके अपनी उस पुराने वीडियो को यहाँ से चूज कर लेना है जिसका आप थंबनेल चेंज करना चाहते हैं। तो जैसा कि मान लो हम अपने इस वीडियो का थंबनेल चेंज करना चाहते हैं तो अपनी वीडियो के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इसके बाद पेन का आइकन यहाँ पर मिल जाता है तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको फिर से पेन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने चेंज का ऑप्शन आ जाता है तो सिंपली आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको अपने थंबनेल को सेलेक्ट कर लेना है। करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेलेक्ट का ऑप्शन दिखा रहा है, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सिंपल सा सेव कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप सेव कर दोगे, यहाँ से आपका थंबनेल चेंज हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका थंबनेल चेंज हो चुका है बिल्कुल आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपनी पुरानी से पुरानी वीडियो का थंबनेल चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी पुरानी वीडियो है जिसका हमने अभी थंबनेल चेंज किया है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना है। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में।